आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में जो लगभग हर किसी की लाइफ में कभी ना कभी तो ज़रूर होती हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ गैस, एसिडिटी, indigestion और constipation के बारे में। वैसे डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स जितना आप और मैं सोचते हैं उससे कहीं ज़्यादा कॉमन है। रिसर्च बताती है कि 25% इंडियंस को क्रॉनिक एसिडिटी और indigestion की प्रॉब्लम रहती है और इसकी वजह है हमारा आज का बिजी लाइफस्टाइल, बुरा खाना पीना और स्ट्रेस। लेकिन आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी स्पेशल home remedy के बारे में जो कि बिल्कुल नेचुरल है और आपको इन सभी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम से इंस्टेंटली राहत देती है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस ज़बरदस्त home remedy के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, चाहे आपका ऑफिस हो, चाहे घर हो या कोई सोशल गैदरिंग हो, आप कहीं भी चले जाइए, आपको किसी ना किसी को कहते हुए ज़रूर सुन लेंगे कि यार मेरा आज पेट ख़राब है। कोई कहेगा यार मेरे गैस बन रही है, भूख नहीं लग रही है। वैसे ये प्रॉब्लम सिर्फ अनकंफर्टेबल ही नहीं होती हैं दोस्तों, बल्कि आपके डेली लाइफ पर और प्रोडक्टिविटी के ऊपर भी बहुत ही नेगेटिव इफेक्ट डालती हैं। वैसे अक्सर लोग जो इस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं उसके लिए ओवर द काउंटर मेडिसिन जैसे कि एंटासिड्स या चूरन वगैरह लेने शुरू कर देते हैं, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये इसका परमानेंट सॉल्यूशन बिल्कुल भी नहीं है। वहीं अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद आपको डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स के लिए कुछ ऐसे नुस्खे प्रोवाइड करता है जो कि लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स आपको देते हैं और वो भी मिनिमल साइड इफ़ेक्ट्स के साथ। तो चॉइस आपको करनी है दोस्तों कि आपको क्विक फिक्स चाहिए या फिर आपको लॉन्ग लास्टिंग रिलीफ चाहिए। वैसे आज जो home remedy मैं आपको बताने वाला हूँ वो ऐसे ही कुछ टाइम टेस्टेड इंग्रेडिएंट्स से बनाई गई है जो कि आपको इमीडिएट रिलीफ प्रोवाइड करने के साथ साथ लॉन्ग लास्टिंग रिलीफ भी देते हैं। तो आइए अब जानते हैं कि इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी और कैसे आपको इसको बनाना है और कैसे यूज़ करना है। तो दोस्तों, इस रेमेडी को बनाने के लिए पहला सुपरस्टार इंग्रेडिएंट जो हमें चाहिए वो है क्यूमिन सीड्स यानी कि ज़ीरा। ज़ीरा एक बहुत ही कॉमन चीज़ है जो लगभग हम सभी के फूड्स में अलग-अलग चीज़ों के अंदर फ्लेवर बढ़ाने के लिए, टेस्ट के लिए डाला जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये ज़ीरा जो है ये आपके हाजमे को कितना ज़्यादा दुरुस्त कर सकता है, कितना ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा सकता है। दोस्तों, ज़ीरा आपके डाइजेस्टिव एंजाइम्स को बूस्ट करता है, जिससे खाने का जो ब्रेकडाउन होता है और डाइजेशन होता है उसमें आसानी होती है। ज़ीरा गैस को, एसिडिटी को, bloating को और पेट दर्द को भी कम करता है और बॉडी में फैट के बढ़ने को भी रोकता है। और हाँ, अगर आपको साइंटिफिक प्रूफ चाहिए तो एक रिसर्च जो कि फूड केमिस्ट्री जर्नल में पब्लिश हुई थी, इसको आप देख सकते हैं। इसमें बताया गया है कि ज़ीरे में कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि पेट के अंदर, गट के अंदर इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं, सूजन को कम करते हैं, और हाजमे को दुरुस्त करने का काम करते हैं, जिससे जो है आपका ओवरऑल जो डाइजेस्टिव डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अच्छी तरीके से काम करता रहता है। इस रेमेडी के लिए नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हमें चाहिए वो है कैरम सीड्स यानी कि अजवाइन। अजवाइन को भी कई तरह की डिशेस में डाला जाता है दोस्तों, और इसकी स्मेल आई थिंक आपने कभी ना कभी ज़रूर सूंघी होगी क्योंकि इट्स प्रेटी स्ट्रॉन्ग. लेकिन अजवाइन सिर्फ स्मेल में ही नहीं बल्कि अपने बेनिफिट्स में भी इतना ही स्ट्रॉन्ग होता है जितना कि स्मेल में। अजवाइन जो है वो एसिडिटी को, गैस को और indigestion को तुरंत कम कर देता है और ये फाइबर रिच भी होता है, जिसकी वजह से हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को क्लीन करने का भी काम करता है और कब्ज़ को भी दूर करता है। अजवाइन के बाद नेक्स्ट चीज़ जो आपको चाहिए दोस्तों वो है ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक। काला नमक गैस दूर करता है, डाइजेशन को सुधारता है और बॉडी के पीएच लेवल को बैलेंस रखता है, जिससे कि बॉडी के अंदर एल्कलाइन एनवायरनमेंट बनता है और ये एल्कलाइन एनवायरनमेंट एसिड रिफ्लक्स और अदर डाइजेस्टिव इश्यूज को टैकल करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। चौथा इंग्रेडिएंट जो हमें लेना है दोस्तों वो है हींग। हींग में पावरफुल एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी फ्लैचुलेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि bloating और गैस से छुटकारा पाने में आपकी बहुत ही तेज़ी से हेल्प करती हैं। एक रिसर्च पेपर जो कि जर्नल ऑफ एंथोफार्माकोलॉजी में पब्लिश हुआ था, ये शो करता है कि हींग के अंदर एंटी स्पाज्मोडिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसका मतलब यह है कि ये आपके जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होता है उसको रिलैक्स करता है, पेट में ऐंठन को, मरोड़ को और दर्द को कम करने का काम करता है और गैस और एसिडिटी में भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। इसके अलावा लास्ट इंग्रेडिएंट जो आज हमें लेना है दोस्तों वो है लेमन जूस। लेमन जूस जो होता है ये भी डाइजेशन के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। लेमन को लेने से ये डाइजेशन में हेल्प करता है और नोजिया और वॉमिटिंग जैसी प्रॉब्लम्स जो होती हैं उनको भी दूर करने का काम करता है और हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर तरीके से काम करने के लिए प्रॉपर एनवायरनमेंट भी प्रोवाइड करता है। अब आइए बात करते हैं इस ड्रिंक को बनाने के बारे में, यानी इसको तैयार कैसे करना है, इस्तेमाल कैसे करना है। इसको बनाने के लिए आपको एक टीस्पून ज़ीरा चाहिए, एक टीस्पून आपको अजवाइन चाहिए, एक चौथाई टीस्पून आपको काला नमक चाहिए, एक चुटकी आपको हींग की चाहिए और एक टीस्पून आपको लेमन जूस चाहिए। अब सबसे पहले एक बर्तन में आप दो कप पानी गर्म कीजिए और इसमें ज़ीरा और अजवाइन डालकर पकने के लिए रख दीजिए। जब चार पाँच उबाल इसमें आ जाए तो इसको दो मिनट आप धीमी आंच पर भी बाद में पकाएं ताकि जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं ज़ीरा और अजवाइन के वो अच्छी तरीके से पानी में आ जाएं। इसके बाद आप इसको पानी को लीजिए और एक कप में निकाल लीजिए, छान लीजिए और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब ये हल्का गर्म रह जाए तो इसके अंदर आप काला नमक डालिए, हींग डालिए और लेमन जूस जो आपने लिया था वो भी इसमें ऐड कर दीजिए। बस लीजिए, आपकी जो मैजिकल ड्रिंक है वो तैयार है।
अगर आपको गैस, एसिडिटी, indigestion या bloating की प्रॉब्लम है तो इस ड्रिंक को आप खाना खाने के 10 मिनट के बाद पीजिए, दिन में एक बार या दो बार, डिपेंडिंग ऑन कि आपको कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है और आपको इससे किस टाइप के रिजल्ट्स मिलते हैं। और अगर आपको constipation भी रहता है तो ऐसे केस में आप इसको रात को सोते टाइम भी पी सकते हैं। ये ड्रिंक आप लगातार 10 से 15 दिन तक आराम से ले सकते हैं और 10-15 दिन लेने से आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह ठीक भी हो सकती है। लेकिन अगर आपको लगता है दोस्तों कि इसको रेगुलरली लेने से भी प्रॉब्लम में ज़्यादा सुधार नहीं आ रहा है तो ऐसे केस में आपको डॉक्टर से कंसल्ट भी ज़रूर करना चाहिए ताकि ये मेक श्योर किया जा सके कि जो प्रॉब्लम है वो किसी और सीरियस कंडीशन की वजह से तो नहीं है और क्या इसके लिए आपको कोई प्रॉपर मेडिकल ट्रीटमेंट तो नहीं चाहिए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए ताकि और लोग भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप ये वीडियो भी ज़रूर देखिए, इसमें भी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा अपने पेट की प्रॉब्लम्स के लिए। चलिए इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। Tata, bye bye and stay healthy Hamesha.